जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमने Edelweiss Tokio life insurance company limited के flexi savings plan के पहले दो ऑप्शन फ्लेक्सी इनकम और फ्लेक्सी इनकम प्रो की अलग अलग वीडियो के माध्यम से आपके साथ जानकारी शेयर कर दी है और इन दोनों ही वीडियो का लिंक हमने आज की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जब आप लिंक पे क्लिक करके वीडियो देखेंगे तो आपको सबसे पहले पिन कमेंट में जो लिखा हुआ है उसको पढ़ना है, उसके बाद वीडियो को देखना है। Thank you so much. आज की वीडियो का श्रेय जाता है मालिनी जी के इस कमेंट को। मालिनी जी, आपके इस कमेंट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप लोग चाहते हैं कि हम आपके सुझाव और प्रश्नों के अनुसार लगातार वीडियो लेकर के आते रहें तो उसके लिए सिर्फ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में बताएं कि आप अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं। हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं YouTheReal. आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं जानकारी Edelweiss Tokio life insurance company limited के flexi savings plan के option number three large sum की डिटेल को। सबसे पहले समझेंगे हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की जानकारी को, फिर जानेंगे हम बेनिफिट्स के बारे में large sum option के। प्रीमियम पेमेंट टर्म के ऑप्शन की बात आती है तो पाँच साल से लेकर के पंद्रह साल तक का आपको प्रीमियम पेमेंट टर्म का ऑप्शन मिल जाता है। बात आती है यहाँ पे पॉलिसी टर्म की, तो अगर आप पाँच साल का या आठ साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म लेते हैं तो दस साल से लेकर के तीस साल तक का पॉलिसी टर्म का ऑप्शन आपको उपलब्ध है। और अगर आपका जो प्रीमियम पेमेंट टर्म है वो दस साल या बारह साल का है तो पंद्रह साल से लेकर के तीस साल तक का आपको पॉलिसी टर्म मिल जाएगा। और अगर आप पंद्रह साल का लेते हैं प्रीमियम पेमेंट टर्म तो फिर बीस साल से लेकर के तीस साल तक का आपको मिलेगा पॉलिसी टर्म का ऑप्शन। अब बात आती है यहाँ पे एंट्री एज की लिमिट की, तो प्लान में large sum option के साथ में एंट्री एज का लिमिट है शून्य से लेकर के साठ साल, लेकिन अगर पांच साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म लेंगे तो एंट्री एज लिमिट हो जाएगी शून्य से लेकर के पचपन साल। मेच्योरिटी एज का जो लिमिट है वो अट्ठारह साल से लेकर के नब्बे साल का रखा गया है large sum option के साथ में। अब हम जानेंगे मिनिमम प्रीमियम की लिमिट के साथ में मोड ऑफ प्रीमियम के बारे में। सालाना आप पचास हजार रुपए का कम से कम प्रीमियम पे करेंगे तभी आप ये ऑप्शन ले पाएंगे। छमाही पच्चीस हजार छह सौ रुपये पे करना होगा, तिमाही तेरह हजार रुपये पे करना होगा। अगर आप मासिक किस्तें पे करना चाहते हैं तो चार हजार चार सौ रुपये, और ये ऑटो डेबिट मोड पे ही पॉसिबल है। हो सकता है कि दो या तीन मासिक किस्तें एडवांस में आपको पे करनी हो, राइट। ये मिनिमम प्रीमियम का लिमिट है, बेसिक प्रीमियम का इसमें कोई टैक्स इंक्लूड नहीं है। बात आती है minimum sum assured on death की, तो वो साढ़े तीन लाख रुपए का रखा गया है तीनों ही ऑप्शन में, ये चीज आप लोग जानते हैं। अब हम जानेंगे flexi savings plan के option number three large sum option के बेनिफिट्स के बारे में। तो इसमें सबसे पहला बेनिफिट सीधा बेनिफिट है मैच्योरिटी बेनिफिट और फिर डेथ बेनिफिट। मैच्योरिटी पे क्या मिलेगा आपको? सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी मिलेगा, loyalty sum assured on maturity मिलेगा, उसके साथ अगर रिवर्सनरी बोनस हुआ तो वो मिलेगा और टर्मिनल बोनस हुआ तो वो मिल जाएगा। सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी आपको पता है कि सम अश्योर्ड फैक्टर का गुणा कर देते हैं सालाना प्रीमियम में, जो बेसिक प्रीमियम होती है तो सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी निकल के आ जाता है। जो रिवर्सनरी बोनस होता है उसकी भी calculation sum assured on maturity पे की जाती है, जो कि गारंटेड नहीं होता, ये चीज हम जानते हैं इस प्लान में। अब बात आती है loyalty sum assured on maturity पे, राइट। जब आप पूरी प्रीमियम पे करेंगे तभी आपको loyalty sum assured on maturity मिल पाएगा, मैच्योरिटी तक जाते हैं आप तो, ठीक है। और इसकी भी calculation sum assured on maturity पे ही की जाती है। जैसे कि आप चार्ट स्क्रीन पे देख रहे हैं, मान लीजिए आपने पंद्रह साल तक प्रीमियम पे करने का ऑप्शन चुना, राइट, और पच्चीस साल पे आप मैच्योरिटी चाहते हैं, यानी कि पच्चीस साल का लिया पॉलिसी टर्म, तो ऐसे में बहत्तर प्रतिशत आप निकालेंगे सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी का। तो यहाँ पे loyalty sum assured on maturity factor हो गया बहत्तर प्रतिशत। बात आती है डेथ बेनिफिट की। सम अश्योर्ड ऑन डेथ के साथ में आपको अक्योर्ड रिवर्सनरी बोनस मिलता है और टर्मिनल बोनस मिलता है। लेकिन अगर पॉलिसी के लास्ट ईयर में जाके डेथ हो जाती है तो फिर ऐसे में loyalty sum assured on maturity भी पे कर दिया जाता है डेथ बेनिफिट के साथ में आपके नॉमिनी को। कैलकुलेशन करते हैं एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है। आइए एग्जाम्पल लेते हैं large sum option का। मान लेते हैं श्रीमान ए हैं जिनकी आयु तीस साल की है, पॉलिसी टर्म उन्होंने यहाँ पे पच्चीस साल का लिया और प्रीमियम पेमेंट टर्म लिया उन्होंने पंद्रह साल का, और सालाना जो बेसिक प्रीमियम वो पे कर रहे हैं यहाँ पे वो पचास हजार रुपए का पे कर रहे हैं। तो ऐसे में जो sum assured on maturity factor होगा वो तेरह दशमलव चार तीन का होगा और इसका जो चार्ट है वो ऑलरेडी मैंने Telegram चैनल पे शेयर कर दिया है, ठीक है जी। अब देखिए हम जो कैलकुलेशन यहाँ पे कर रहे हैं अप्रॉक्सीमेटली ही निकल के आता है, एग्जैक्ट तो नहीं। तो हमारा सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी हो जाएगा छह लाख इकहत्तर हजार पांच सौ रुपए, क्योंकि पचास हजार में हमने तेरह दशमलव चार तीन का गुणा कर दिया। Loyalty sum assured on maturity factor हमारा है बहत्तर प्रतिशत, तो हम छह लाख इकहत्तर हजार पांच सौ का बहत्तर प्रतिशत निकाल लेंगे तो चार लाख तिरासी हजार चार सौ अस्सी रुपए का हमारा loyalty sum assured on maturity हो जाएगा। तो हमारा सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी जो कि छह लाख इकहत्तर हजार पांच सौ का है और loyalty sum assured maturity जो कि चार लाख तिरासी हजार चार सौ अस्सी का है, ये दोनों ही हमारे गारंटेड बेनिफिट हैं अगर हम प्रीमियम पे करते हैं टाइम पर और मैच्योरिटी तक जाते हैं। प्लान में जो सम अश्योर्ड ऑन डेथ रखा गया है शुरुआत में वो सालाना बेसिक प्रीमियम का सात गुना है, तो हमारा यहाँ पे साढ़े तीन लाख रुपए का हो जाएगा। हम रिवर्सनरी बोनस का रेट इस प्लान में ढाई प्रतिशत का मानते आए हैं, तो हम वही हम मान रहे हैं, क्योंकि कुछ बेनिफिट इसमें गारंटीड भी है, तो ऐसे में बोनस हो सकता है कम हो या ज्यादा भी हो सकता है इससे, ओके। तो पच्चीस साल में जो रिवर्सनरी बोनस हो जाएगा छह लाख इकहत्तर हजार पांच सौ का ढाई प्रतिशत निकाल के उसमें हम पच्चीस का गुणा कर देंगे तो चार लाख उन्नीस हजार छह सौ सतासी रुपये पचास पैसे होगा। अब हम सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी के साथ में अक्योर्ड रिवर्सनरी बोनस को जोड़ेंगे और loyalty sum assured on maturity को जोड़ देंगे, तो पंद्रह लाख चौहत्तर हजार छह सौ सड़सठ रुपये पचास पैसे प्लस टर्मिनल बोनस यदि होगा तो कंपनी हमें पे कर देगी मैच्योरिटी पे श्रीमान ए को, ठीक है। अब हम मान लेते हैं श्रीमान ए की जो मृत्यु है पॉलिसी के दस साल कंप्लीट होने पे हो गई, तो ऐसे में टोटल पेड प्रीमियम हमारा कितना हो गया पचास हजार रुपए की सालाना दर से पांच लाख रुपए का। और प्लान में कहा भी गया है कि जो टोटल पेड प्रीमियम आप उसका एक सौ पांच प्रतिशत निकालें और उसका कंपैरिजन कर दीजिए सालाना प्रीमियम में दस का गुणा करके, तो इसमें से ज्यादा अमाउंट होगा वो मिल सकता है एज ए डेथ बेनिफिट। तो हमारे केस पे यहाँ पे लागू होगा क्या कि हम टोटल पेड प्रीमियम का एक सौ पांच प्रतिशत निकालें तो वो हमारा पांच लाख पच्चीस हजार होगा, क्योंकि हमारी जो टोटल पेड प्रीमियम है वो पांच लाख रुपए का है। और सम अश्योर्ड ऑन डेथ जो हमारा आया था शुरुआत में वो साढ़े तीन लाख का था, क्योंकि दस साल कंप्लीट हो गए हैं तो सम अश्योर्ड ऑन डेथ हम यहाँ पे पांच लाख पच्चीस हजार रुपए का मान लेंगे, जो कि हमारा मिनिमम डेथ बेनिफिट होगा। अब दस साल में हमारा जो बोनस इकट्ठा हुआ है छह लाख इकहत्तर हजार पांच सौ का ढाई प्रतिशत निकाल के दस का गुणा कर देंगे तो एक लाख सड़सठ हजार आठ सौ पिछहत्तर रुपये हो जाएगा।
डेथ बेनिफिट हमें पता ही है कि जो लॉयल्टी सम अश्योर्ड ऑन मैच्योरिटी है वो हमें जब ही मिलता है जब पॉलिसी के अंतिम ईयर में हमारी मृत्यु हो रही हो, तो हमारे नॉमिनी को मिलेगा। तो सम अश्योर्ड ऑन डेथ हमारे यहाँ पे पाँच लाख पच्चीस हज़ार, अक्योर्ड रिवर्सनरी बोनस हमारा एक लाख सड़सठ हज़ार आठ सौ पचहत्तर प्लस टर्मिनल बोनस यदि होगा तो तो छः लाख बयानवे हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये प्लस टर्मिनल बोनस ये नॉमिनी को दे दिया जाएगा श्रीमान ए के। अब देखिए, अगर आप इस प्लान को डायरेक्टली कंपनी से लेंगे तो आपको पंद्रह दिन का फ्री लुकअप पीरियड मिल जाएगा, लेकिन अगर आप इस प्लान को अपने आप लेते हैं ऑनलाइन या डिस्टेंस मार्केटिंग सोर्सेज के थ्रू लेते हैं तो आपको तीस दिन का फ्री लुकअप पीरियड मिलेगा। अब आपको एक चीज़ अच्छे से समझनी है और दूसरों को भी समझानी है कि इंश्योरेंस एक प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन कभी अधूरी नहीं लेते हैं और इंश्योरेंस को प्रोटेक्शन की तरह ट्रीट भी करना चाहिए और बिना पॉलिसी डॉक्यूमेंट पढ़े बिना भी पॉलिसी नहीं लेनी चाहिए। इसलिए हम पॉलिसी जो डॉक्यूमेंट है वो आपके लिए Telegram चैनल पर शेयर कर देते हैं। Thank you so much.